Hello students, welcome all of you on this YouTube channel. आज का जो हमारा सेशन है इसमें हम डिस्कस कर रहे हैं जो क्वेश्चन है हमारे सेकंड चैप्टर के न्यूट्रिशन इन एनिमल्स, उसके हम क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं MCQ और फिलअप्स इस सेशन के अंदर हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका वो क्या कह रहे हैं, bile juice help in digestion of. जो बीले जूस होता है वो किसके डाइजेशन में आपकी हेल्प करता है, फैट्स, ठीक है। तो इसका फर्स्ट का आंसर क्या आएगा, जो ये किसमें, फैट्स के अंदर, ठीक है। विली आर प्रेजेंट इन, जो विली जो होती है वो कहाँ पे प्रेजेंट होती है भाई, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर, ठीक है। जो क्या करती है, लार्ज सरफेस एरिया प्रोवाइड करती हैं, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा जो फूड है वो अब्जॉर्ब हो उसके। How many chambers are there in the stomach of a ruminant, कितने होते हैं इसके अंदर, फोर चैम्बर होते हैं। ड्यूरिंग इंजेशन प्रोसेस, जो इंजेशन प्रोसेस होती है उसके दौरान फूड क्या किया जाता है, टेक इन, ठीक है। इंजेशन जो प्रोसेस होती है वो पहला ही स्टेप है हमारा डाइजेशन का, और उसमें क्या करते हैं हम, फूड को टेक इन करते हैं, अंदर लेके जाते हैं बॉडी के, ठीक है। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है फिर फाइव, उसके अंदर क्या कह रहा है कि which of the following has stiff hair like structure. जो पैरामीशियम होता है ना उसका क्या होता है, स्टिफ हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। Enzymes are made up of, enzymes किसके बने होते हैं भाई, प्रोटीन्स के, ठीक है। Finger like outgrowth from the body of the amoeba for ingestion are, जो फिंगर लाइक आउटग्रोथ होती है from the body of the amoeba for ingestion, यानी कि फूड को लेने के लिए अपनी बॉडी के अंदर, तो अमीबा कैसे बनाता है, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर बनाता है, और जिसको हम क्या कहते हैं भाई, सूडोपोडिया, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं, pseudopodia. The first chamber of the compound stomach is, जो कंपाउंड स्टोमैक किसको बोलते हैं, जो रूमिनेंट्स होते हैं उनका जो स्टोमैक है उसको हम बोलते हैं, और उसका जो फर्स्ट पार्ट वो क्या होता है, रुमेन, ठीक है। Types of nutrition in animals is called heterotrophic, ठीक है। जो टाइप्स ऑफ न्यूट्रिशन होता है in animals is called heterotrophic nutrition होता है। The process of rumination is necessary for the digestion of, जो रूमिनेशन प्रोसेस वो होती है वो क्या होती है भाई, जो <clears throat> पार्शियली डाइजेस्ट फूड होता है ना उसको वापस कहाँ पे लेके आया जाता है, माउथ के। जो रूमिनेंट्स होते हैं जैसे काउ है वो क्या करती है, अपने स्टोमैक से उस फूड को कहाँ लेके आती है, वापस माउथ के अंदर लेके आती है और उसको फिर से चबाती है, ठीक है, कुछ समय के लिए। तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, रूमिनेशन कहते हैं। और ये किसके डाइजेशन में, ग्लूकोज, क्योंकि जो सॉरी सेलुलोज के डाइजेशन में, क्योंकि ग्रास के अंदर क्या होता है, सेलुलोज प्रेजेंट होता है, और जिस जो एक कॉम्प्लेक्स होता है जिसको डाइजेस्ट करना आसान नहीं होता है, ठीक है। तो इसमें क्या आएगा, सेलुलोज आ जाएगा।
आगे क्या है, फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है। तो फर्स्ट में क्या कह रहा है कि the process of taking the simple food particles by the body cell is called. Body cells के द्वारा जो फूड पार्टिकल्स लिए जा रहे हैं, ठीक है, बॉडी सेल्स के द्वारा जो फूड पार्टिकल्स लिए जा रहे हैं उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? सिंपल फूड पार्टिकल्स जो बॉडी सेल्स के द्वारा लिए जा रहे हैं इनको हम क्या कहते हैं? तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं भाई? एसिमिलेशन, एसिमिलेशन कहते हैं हम इसको, ठीक है। क्या कहते हैं इसको? एसिमिलेशन। क्या हो जाएगा इसका? एसिमिलेशन हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, सेकंड में क्या कह रहा है? Amoeba is a space microscopic organism mostly found in ponds and ditch, ठीक है। ये अमीबा क्या हो जाएगा? एक सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म। क्या होता है अमीबा? एक सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म, एक ही सेल के द्वारा सारे फंक्शंस किए जाते हैं, ठीक है। थर्ड में क्या कह रहा है? Space are secreted by the inner wall of the stomach, small intestine, salivary glands, liver and pancreas, ठीक है। इन सभी के द्वारा क्या सीक्रेट किए जाते हैं? डाइजेस्टिव जूस, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम? डाइजेस्टिव जूस, ठीक है। थर्ड में क्या हो जाएगा भाई? Digestive juice are secreted by the inner wall of stomach, सभी के द्वारा डाइजेस्टिव जूस सीक्रेट किए जाते हैं। जो फोर्थ में है salivary gland space and makes food soft, तो स्लेव, स्लीवा डाइजेस्ट, ठीक है, जो स्लीवा होती है वो किसको डाइजेस्ट करती है भाई? स्टार्च को, ठीक है। तो इसमें क्या आ जाएगा? Starch. Saliva digest starch and makes food soft, और फूड को क्या बना देती है? सॉफ्ट, यानी कि मुलायम बना देती है। Canines are four in numbers, canines कितने होते हैं भाई? फोर होते हैं, ठीक है, दो नीचे वाले जाम है और दो ऊपर वाले में, ठीक है। तो टोटल कितने हो जाएंगे? फोर हो जाएंगे, क्योंकि ये हमने पढ़ा था ना इंसाइजर के लेफ्ट और राइट साइड में दोनों तरफ होते हैं, ठीक है, तो एक एक दोनों तरफ होते हैं ना। अच्छा, उसके बाद क्या कह रहा है फाइव के अंदर, सॉरी सिक्स के अंदर, the secretion in the stomach are collectively known as, जो सीक्रेशन होता है स्टोमैक के अंदर are collectively known as space juices. तो कौन से जूस होते हैं? गैस्ट्रिक जूस होते हैं, ठीक है, गैस्ट्रिक जूस का सीक्रेशन होता है, गैस्ट्रिक जूस का सीक्रेशन होता है स्टोमैक के अंदर, ठीक है। तो जो कलेक्टिवली इनको हम क्या कहते हैं? गैस्ट्रिक जूस बोलते हैं हम इनको। आगे क्या कह रहे हैं? <clears throat> Fats are broken down into, जो फैट्स होते हैं किसमें ब्रोक डाउन किए जाते हैं भाई? सेवन्थ के अंदर, जो broken down into the fatty acid, जो फैट होते हैं ना वो किसमें? फैटी एसिड, ठीक है, फैटी एसिड और साथ के साथ किसमें? ग्लाइसरोल के अंदर, ग्लाइसरोल के अंदर, ठीक है।
ग्लाइसरोल के अंदर ब्रेक डाउन किए जाते हैं, ठीक है। Fats are broken down into fatty acids and glycerol के अंदर। प्रोटीन्स अमीनो एसिड के अंदर और स्टार्च ग्लूकोज के अंदर ब्रेक डाउन किया जाता है। अब ये क्या कह रहा है कि digestion of proteins begins in, जो डाइजेशन होता है प्रोटीन्स का वो कहाँ से स्टार्ट होता है भाई? स्टोमैक से, ठीक है, स्टोमैक से स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। डाइजेशन ऑफ प्रोटीन कहाँ से स्टार्ट हो जाता है? स्टोमैक से। या एंड डाइजेस्टिव फूड इज, ठीक है, इस क्वेश्चन में देखो एक बार आपको करना क्या है, जो नाइन्थ क्वेश्चन है इसमें ना आपको फर्स्ट वाले ब्लैंक्स को नहीं फिल करना, ठीक है, इसको आपको कंप्लीट ही यहाँ से लिखना है and digestive food is egested out, ठीक है, and digestive food is egested out of body through the anus, ठीक है। जो एंड डाइजेस्टिव फूड होता है वो कहाँ से बाहर निकलता है बॉडी के थ्रू? एनस के द्वारा, ठीक है। जो एलिमेंट्री कैनल का लास्ट पार्ट होता है उसके द्वारा क्या होता है, जो एंड डाइजेस्टिव फूड है उसको कहाँ निकाल जाता है? बाहर निकाल दिया जाता है बॉडी से, ठीक है। तो इसका फर्स्ट आपको फिलअप नहीं करना है, आपको यहाँ से इसको हटा देना, डायरेक्टली आपको लिखना है and digestive food is egested, ठीक है, out of body, and digestive food is egested out of body through the space, क्या आएगा इसमें? एनएस आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या कह रहे हैं, जो ruminants chew the space which later pass to the other part of stomach for digestion, ठीक है। जो ग्रास ईटिंग एलिमेंट्स हैं वो क्या करते हैं, chew the space which later pass to the other part of the stomach for digestion, वो क्या करते हैं, जो पार्शियली डाइजेस्ट फूड होता है उसको स्टोमैक से वापस कहाँ लेके आते हैं, माउथ के अंदर लेके आते हैं और दोबारा से उसको चबाते हैं। तो उस जो, जो पार्शियली डाइजेस्टिव फूड होता है उसको हम क्या कहते हैं, क्यूड, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं भाई, क्यूड। तो इसमें क्या आएगा, रूमिनेट्स च्यू द क्यूड, ठीक है, क्यूड्स को दोबारा से क्या करते हैं, चबाते हैं। विच लेटर, और जो बाद में रूमेन के बजाय दूसरे चैम्बर के अंदर भेज दिया जाता है, ठीक है, दूसरे पार्ट के अंदर भेज दिया जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या आएगा, क्यूड आएगा लास्ट वाले पार्ट में। जो रूमिनेंट्स होते हैं chew the cuds which later, ठीक है, which later passes to the other part of the stomach for digestion, जो डाइजेशन के लिए फिर दूसरे पार्ट्स के अंदर भेज दिया जाता है, ठीक है। इसको आपको फिलअप करना है। तो MCQ और ये जो फिलअप है ये आपको करने हैं और साथ ही साथ अपनी फेयर नोटबुक के कंप्लीट करनी है, ठीक है। ये तो आप बुक के अंदर ही फिलअप कर लेना, ठीक है। आगे ट्रू फॉल्स होंगे उनकी आप ट्राई करना। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम ट्रू फॉल्स, मैचअप और जो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है उनके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है।
और जिन्होंने भी अपनी फेयर नोटबुक्स कंप्लीट नहीं की है ना, वो कंप्लीट कर लो, ठीक है, क्योंकि वर्क आपका अब कंटिन्यू रह रहा है, तो अगर आप पीछे रह जाओगे तो फिर कवर अप करना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो और जिस भी बच्चे को जो भी प्रॉब्लम हो पर्सनली आप मेरे से पूछ सकते हो। Okay, thank you.